हेलो बच्चों, आज हम लोग जानने वाले हैं स्किन ऑफ बर्ड के बारे में, ठीक है। इससे के पहले की वीडियो में हम लोगों ने क्या जाना है, स्किन ऑफ मैमल के बारे में। हम लोग vertebrates में स्किन का तुलनात्मक अध्ययन कर रहे हैं, comparative anatomy of skin in different vertebrates. मतलब vertebrates में त्वचा का तुलनात्मक अध्ययन कर रहे हैं, जिसमें इससे पहले के वीडियो में हम लोगों ने स्किन ऑफ मैमल, स्तनधारी जीवों की त्वचा के बारे में, स्किन के बारे में अध्ययन कर चुका है। यह पार्ट टू है जिसमें हम लोग स्किन ऑफ बर्ड के बारे में जानने वाले हैं, ठीक है। यदि आपने स्किन ऑफ मैमल का वीडियो नहीं देखा है तो उसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप जो है वहां से जा करके देख सकते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग समझते हैं स्किन और बर्ड के बारे में, ठीक है। यह वीडियो आपका बहुत इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाला है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, यदि कोई बर्ड है, कोई पक्षी है, उसकी स्किन को, उसकी त्वचा को यदि हम लोग माइक्रोस्कोप में देखें तो कुछ इस प्रकार का संरचना दिखाई देगा, जिसमें मुख्य रूप से हम लोगों को दो लेयर दिखाई देंगे। पहला लेयर है एपिडर्मिस, दूसरा है डर्मिस। एपिडर्मिस लेयर हमें थिन दिखाई देगा, जबकि डर्मिस लेयर थिक दिखाई देगा। थिन मतलब पतला दिखाई देगा और थिक मतलब मोटा दिखाई देगा। हमें मुख्य रूप से दो लेयर, एपिडर्मिस और dermis. Epidermis thin layer, dermis thick layer. देखिए, सबसे पहले हम लोग किसको देखेंगे, एपिडर्मिस को, फर्स्ट लेयर को। तो ये जो देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक का पार्ट क्या है, एपिडर्मिस है। तो एपिडर्मिस में ही देखिए ये फीदर पाए जाते हैं, ठीक है। ये फीदर, फीदर मतलब पंख। ये देखिए ये पंख आप लोग को नहीं दिखा होगा क्योंकि ये मान लो काट दिया गया है, ठीक है, ये काट दिया गया है, ठीक है, इसलिए ये पंख यहाँ नहीं दिख रहा होगा। देखिए ये जो फीदर है, यह फीदर फोलिकल से डेवलप हुआ है, देखो, ठीक है। मतलब ये किस में धंसा हुआ है यह फीदर, फीदर फोलिकल में। ये देखिए ये फीदर फोलिकल मतलब एक गड्ढा दिखाई दे रहा होगा, इसी गड्ढे से उभरा हुआ है, ठीक है। कौन, फीदर। ये फीदर फोलिकल का पार्ट हो गया, फोलिकल मतलब गड्ढा। अब देखिए ये आप लोग को दिखाई दे रहा होगा फीदर जर्म, ये आप लोग को दिखाई दे रहा होगा फीदर जर्म। फीदर जर्म मतलब क्या, एक ऐसा जगह है जहां से फीदर जर्मिनेट करता है। फीदर मतलब पंख, जर्म मतलब जर्मिनेट करना। तो जिस स्थान से फीदर पंख जर्मिनेट करेगा उसको फीदर जर्म कहते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए जो स्ट्रेटम सॉरी, जो एपिडर्मिस है यह मुख्य रूप से तीन से चार लेयर का मिलकर के बनी हुई होती है, जिसमें सबसे बाहरी लेयर स्ट्रेटम कोर्नियम दिखाई दे रहा होगा, ये स्ट्रेटम कोर्नियम, और जो है मिडल लेयर बीच की लेयर स्ट्रेटम ल्यूसिडम, और सबसे लास्ट में है स्ट्रेटम मालपीघाई। देखिए इसमें स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम भी पाए जा सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर चांस है कि स्ट्रेटम ल्यूसिडम पाए जाते हैं, ठीक है। तीन लेयर दिखाई देता है, तीन से चार लेयर भी दिखाई दे सकते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए एपिडर्मिस का पार्ट है, इसमें स्ट्रेटम कोर्नियम क्या होता है, स्ट्रेटम कोर्नियम डेड सेल होता है, मृत कोशिकाओं का बना हुआ होता है। इसके अंदर आप लोगों को कोई भी न्यूक्लियस नहीं दिखाई दे रहा होगा, या फिर दिखाई भी दे रहा होगा तो वो डिस्ट्रॉय होगा, वर्क नहीं करेगा। तो स्ट्रेटम कोर्नियम क्या है, यह डेड लेयर है, मृत कोशिकाओं की परत है, ठीक है। उसके बाद स्ट्रेटम ल्यूसिडम क्या है, मिडल लेयर है, जो कि जीवित कोशिकाओं का बना है, ठीक है। उसके बाद नीचे देखिए, ये नीचे लेयर दिखाई दे रहा होगा, ये स्ट्रेटम मालपीघाई है, देखिए स्ट्रेटम मालपीघाई है, या इसी को हम लोग स्ट्रेटम जर्मिनेटम के नाम से भी जानते हैं। इसके नाम से जानते हैं, स्ट्रेटम जर्मिनेटम के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये स्ट्रेटम जर्मिनेटम या स्ट्रेटम मालपीघाई की खास बात है। ये जो लेयर है यह सेल डिवीजन करके, कोशिका विभाजन करके नया सेल का फॉर्मेशन करने की कैपेसिटी इसमें पाया जाता है। इसमें स्ट्रेटम मालपीघाई या स्ट्रेटम जर्मिनेटम में या सेल डिवीजन करते हैं और नया नए लेयर का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। अब इस प्रकार ये एपिडर्मिस कंप्लीट होता है। चलिए अभी देखते हैं डर्मिस के बारे में, ठीक है। ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो थिक पार्ट है, मोटा पार्ट है, यह सारा पार्ट क्या कहलाता है, डर्मिस कहलाता है। जिसमें देखिए आप लोगों को वेस्कुलर स्पॉन्जी लेयर दिखाई दे रहा होगा। वेस्कुलर स्पॉन्जी लेयर क्या है, इसमें जो भी टिश्यू हैं, जो भी सेल हैं, वो थोड़े-थोड़े दूर-दूर में विन्यस्त हैं, ठीक है। स्पॉन्जी लेयर है, जैसे कि आप लोग स्पंज जानते हैं, स्पंज में जो संरचनाएं हैं उसमें थोड़े-थोड़े होल होते हैं, मतलब थोड़े जगह होते हैं, लाइक that वैसे इसमें भी इस, इस वेस्कुलर स्पॉन्जी लेयर है, इसमें स्पंज के समान है, ठीक है। थोड़े से जगह भी है, खाली जगह। उसके बाद दिखाई दे रहा होगा आप लोग को ये नर्व, ठीक है। ये नर्व क्या है, जब संवेदी कुछ सूचना आता है या फिर कोई टच करते हैं या फिर कुछ भी जो संवेदनशील है, ठीक है, वो क्या है, ये नर्व सेल द्वारा ग्रहण किए जाते हैं, ठीक है। ये ई, ठीक है, नर्व में ई भी लगता है, ठीक है, N E R V E. तो ये नर्व सेल द्वारा ये तंत्रिका सेल हैं, इसके द्वारा सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, ठीक है। उसके बाद आप लोग को दिखाई दे रहा होगा यहाँ देखिए ये फेट सेल, ठीक है, ये क्या है, फेट सेल हैं।
ठीक है, फेट सेल क्या करते हैं? फेट को स्टोरेज करने का काम करते हैं। ठीक है, फेट को स्टोरेज करने का काम करते हैं फेट सेल। उसके बाद आप लोग देखिए यहाँ की ये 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 लेयर है, ये ये कॉम्पैक्ट लेयर है। कैसा लेयर है ये? कॉम्पैक्ट लेयर है। ठीक है, मतलब कि यहाँ जो टिश्यू या सेल पाए जाएँगे एकदम आपस में सघन होंगे। ठीक है, एकदम सघन जुड़े हुए होंगे, इसलिए कॉम्पैक्ट मतलब सघन लेयर, एक लेयर पाया जा रहा है। ठीक है, उसके बाद देखिए ये जो दिखाई दे रहा होगा ये ट्यूब नुमा संरचना, ये क्या है? ये ट्यूब नुमा संरचना, ये ब्लड वेजल है। ब्लड वेजल मतलब क्या? आर्टेरी का जो पतला भाग है वो है। इस ब्लड वेजल में ब्लड जो है फ्लो होते हैं, बहते हैं, ताकि यह stratum cornea, sorry stratum lucidum, stratum Malpighi या फिर इस डर्मिस की कोशिकाओं को न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन प्रोवाइड कर सकें। ठीक है, इसलिए इनमें ब्लड वेजल पाया जाता है। उसके बाद देखिए ये आप लोग को यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा डर्मल पेपिला। ठीक है, ये देखिए ये क्या है? डर्मल पेपिला। ये डर्मिलल पेपिला ही एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ से इसका इस फीदर का विकास हुआ होता है। तो यदि पूछा जाए आप लोगों को कि फीदर का विकास कहाँ से होता है, तो यह डर्मिस के डर्मल पेपिला से विकसित होता है। कौन? फीदर। ठीक है, फीदर जो है डर्मिस, डर्मल इन ओरिजिन, मतलब डर्मिस से ओरिजिन होता है इसका उत्पत्ति। उसके बाद देखिए इनवॉलेंट्री मसल, अनैच्छिक पेशियाँ हैं। ठीक है, ये देखिए अनैच्छिक पेशियाँ किसमें पाए जा रहे हैं? डर्मिस में अनैच्छिक पेशियाँ पाया जाता है। ठीक है, जो बर्ड के इच्छा के बिना भी काम करते हैं, इन वॉलेंट्री मसल। ठीक है, देखिए उसके बाद आप लोगों को एक चीज और कि इसके जो एपिडर्मिस है इसमें यूरोपाइजियल ग्लैंड भी पाया जाता है। क्या पाया जाता है? यूरोपाइजियल ग्लैंड पाया जाता है, जो पक्षी के पीछे पोस्टीरियर साइड पीछे की ओर पंख तरफ पाया जाता है, जिसमें से एक चिपचिपा पदार्थ का स्रावण होता है जो इस फीदर को तेली एक परत चढ़ाने में मदद करता है। आप लोग देखे ही होंगे जो पक्षी हैं पीछे तरफ अपना चोंच करते हैं एपी वो यूरोपैजियल ग्लैंड में। ठीक है, जहाँ से एक चिपचिपा पदार्थ का स्रावण होता है जिससे वे तेली जैसे पदार्थ होता है, जिससे वे इन पंखों को के ऊपर उनको लगाते हैं, जिसके कारण वे पानी के प्रभाव को रोक पाते हैं, या फिर उसमें जब पानी डाला जाता है, आप लोग देखे होंगे पंख में, तो जो है उसको नहीं भिगा पाते हैं। किसके कारण? उस यूरोपैजियल ग्लैंड से चिपचिपे पदार्थ का ये लेप ऊपर में परत चढ़ा देते हैं जो भी पक्षी होते हैं उसी के कारण। ठीक है, और हाँ बच्चों, इसमें मिलेनोसाइट पिगमेंट पाया जाता है, जो क्या है, एक कलर पिगमेंट है, ठीक है। इस डर्मिस में मिलेनोसाइट पिगमेंट पाया जाता है, जो एक कलर पिगमेंट है एक प्रकार का, जिसमें बहुत सारे कलर के वैरायटीज होते हैं, जो बनते तो डर्मिस में हैं, लेकिन यह माइग्रेट कर जाते हैं फीदर में, ठीक है। ये फीदर पंख में माइग्रेट कर जाते हैं, आप लोग जानते ही हैं। बहुत सारे जो बर्ड देखे हैं उसका रंग कैसे होते हैं, उनके पंख रंग बिरंगे होते हैं। तो वो जो मिलोनोसाइट पिगमेंट हैं उनके कारण जो है उनके पंख रंग बिरंगे दिखाई देते हैं, ठीक है। जो मिलोनोसाइट पिगमेंट बनते कहाँ हैं, डर्मिस में बनते हैं, लेकिन माइग्रेट करके फीदर में चले जाते हैं, इसीलिए उनका पंख कलरफुल दिखाई देता है। इस प्रकार हम लोगों ने क्या जाना, स्किन ऑफ बर्ड के बारे में जाना है, ठीक है। जो दो लेयर की है, एपिडर्मिस और डर्मिस, जो थिन होती है एपिडर्मिस और डर्मिस थिक लेयर होती है, ठीक है। देखिए इस प्रकार आप जो है इसको अच्छे से समझ करके इसको स्क्रीनशॉट करके जो है एक अच्छा नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। आप लोग जो स्क्रीनशॉट कर लीजिए यदि नोट्स नहीं बनाए हैं अभी तक तो, ताकि इसका जो है आप लोग जो है अच्छे से नोट्स बना सकें। ओके बच्चों, यदि आप इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो से जुड़े रहना चाहते हैं और चाहते हैं कि इसी तरह का वीडियो और आप लोग को मिले, तो यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हाँ, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं और आल पे क्लिक कर सकते हैं, ताकि जब भी कोई वीडियो इस चैनल पर डाला जाए तो जो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और जो है वीडियो भी आप तक पहुंच सके, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। इसके बाद जो है स्किन ऑफ रेप्टाइल्स के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। ओके।